Quad kya hai, चीन क्यों खाता है quad से खौफ, और क्या है quad और कब हुई इसकी स्थापना? दिल्ली में हो रही quad की बैठक से सबसे ज्यादा चिंता चीन को हो रही है। आखिर चीन क्यों quad से घबराता है? इसके साथ ही quad kya hai, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और इसके बारे में आज हम इस विश्लेषण में और इस विश्लेषण की सीरीज में हम आपको बताएंगे। बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक और देखते रहिए WEYuva news. देखिए, भारत quad देशों की अध्यक्षता कर रहा है। विदेश मंत्री एस जयशंकर के नेतृत्व में दिल्ली में quad देशों के विदेश मंत्री की बैठकें हो रही हैं और इस बैठक में अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन, जापान के विदेश मंत्री योशिमासा हयाशी और ऑस्ट्रेलियाई विदेश मंत्री पेनी वोंग ने हिस्सा लिया है। वैसे तो quad की बैठक दिल्ली में हो रही है, लेकिन इसकी चिंता सबसे ज्यादा चीन को हो रही है। चीन की चिंता को जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि quad है क्या। Quad चार देशों के बीच होने वाली सुरक्षा संवाद का एक ग्रुप है। जैसे च-, चार दोस्तों का होता है, वैसे ये चार देशों का एक ग्रुप है। Quad का मतलब होता है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। इनमें चार सदस्य देश भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान हैं। ये सभी देश समुद्री सुरक्षा और व्यापार के साझा हितों पर एकजुट हुए हैं। चीन इस ग्रुप का हमेशा से विरोध करता रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि यह माना जाता है कि इसका गठन चीन के गलत इरादों को देखते हुए किया गया था। हालांकि quad देशों का कहना है कि यह ग्रुप केवल हिंद प्रशांत क्षेत्र के साझा हितों की रक्षा करने के लिए हुआ है। अब इसके गठन की बात अगर मैंने छेड़ ही दी है तो चलिए इसके स्थापना कब हुई और कैसे हुई ये भी बता देता हूं आपको। Quad की स्थापना की कहानी तकरीबन 20 साल पुरानी है। वैसे तो Quad 2017 में अस्तित्व में आया था, लेकिन इसकी शुरुआत 2004 में हिंद महासागर में आई भूकंप और सुनामी के समय हुई थी। इस सुनामी में भारत समेत कई देशों को नुकसान पहुंचाया था और इसी समय भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया साथ आए और इस ग्रुप को सुनामी कोर ग्रुप के नाम से जाना जाता है, जिससे राहत और बचाव कार्य में अहम भूमिका निभाई थी ये चारों देश मिलकर। हालांकि उद्देश्य पूरा होने के बाद यह समूह बिखर गया था। उसके बाद Quad को बनाने का सबसे पहला विचार जापान के मन में आया था और जापान ने इसमें अहम रोल निभाया था। 2007 में जापान के तत्कालीन पीएम शिंजो आबे पहल की इस गठन को बनाने के लिए, लेकिन उस समय ऑस्ट्रेलिया का समर्थन नहीं मिला। ऑस्ट्रेलिया नहीं मिला तो गठजोड़ नहीं बना और ये उस वक्त नहीं बन पाया था। लेकिन उसी समय चीन को पता नहीं क्या सूझी, चीन को तो आप जानते ही हैं, बदमाशी करने लगा और 2017 में हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की बढ़ती गतिविधियों को देखते हुए ऑस्ट्रेलिया के भी विचार बदल गए और Quad अस्तित्व में आ गया। फिर चीन चुप कहाँ रहने वाला था, चीन ने Quad को एशियाई नाटो कहने लगा, एशियाई नाटो। और चीन की विस्तारवादी नीति से तो हर कोई वाकिफ है, विस्तारवादी नीति मतलब बढ़ता चला जाऊं, बढ़ता चला जाऊं और किसी की सुनूं ही ना। चीन इसी नीति पे काम करता है। चीन हिंद प्रशांत क्षेत्र में अपने वर्चस्व चाहता है और quad इसी पर एक नकेल के तौर पर देखा जाता है कि उस पर चीन पे रोक लगाए। हिंद प्रशांत क्षेत्र में अमेरिका की दखल पर चीन हमेशा आग बबूला रहता है और वह इस समूह को एशियाई नाटो के रूप में बताता है। तो कुल मिला जुलाकर अगर देखा जाए कि चीन का रवैया को देखते हुए ही ये समान सोच वाले जो देश हैं, चार देश, वो एक साथ आए। अब सुनिए, मैं आपको बताता हूं कि आखिर चीन को किस बात का डर है, क्यों खौफ खा रहा है वो। दरअसल चीन शुरुआत में quad देशों के एकजुट होने को बड़ी बात मानता था और उसे लगता था कि ये सभी देश एक साथ कभी आ ही नहीं पाएंगे। Quad के बनते ही चीन का ये गलतफहमी भी दूर हो गई। चारों देश हिंद प्रशांत क्षेत्र के देश, देशों की साझा समस्या पर काम करने लगे, चाहे वो जलवायु परिवर्तन हो या कोई और समस्या, इस पर quad काम कर रहा है। और इसी को देखकर चीन परेशान है, डर रहा है कि अगर quad देश इन समस्याओं से पार पा लेते हैं तो वो हिंद प्रशांत क्षेत्र में उसकी औकात दो कौड़ी की रह जाएगी। अब दोस्तों, वीडियो के अंत तक पहुंचते पहुंचते थोड़ा फायदे की बात कर लें कि quad में, quad समूह से भारत को क्या फायदा है। Quad का हिस्सा बनना भारत के लिए काफी फायदे का सौदा है। कैसे? भारत से quad का अंग बनना, उसमें अपनी कई नीतियों में बदलाव किया है जब से वो बना है। इसमें देश में निवेश बढ़ा है, लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं हमारे देश में, और रोजगार के नए अवसर मिले हैं। वो बात अलग है कि अभी भी बेरोजगारी और बेरोजगारी को लेकर हमारे साथी स्ट्रगल कर रहे हैं, हमारे युवा हमारे देश के स्ट्रगल कर रहे हैं। खैर, जो quad से असली फायदा जो भारत को हुआ है वो ये है कि quad से जुड़कर भारत संयुक्त सैन्य अभ्यास में हिस्सा ले सकता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात, और साइबर सुरक्षा को भी बेहतर कर सकता है। तो दोस्तों, ये रहा quad और उसकी जानकारी। पसंद आई हो तो अपना सपोर्ट जरूर दिखाइए। मिलते हैं आपसे अगले विश्लेषण में। नमस्कार।